हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Alovera Soap की रेसिपी शेयर करूंगी। Alovera Soap हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये बिल्कुल हैंडमेड है, घर में बनाया है, बिल्कुल नेचुरल है, इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल्स नहीं है। तो देखते हैं इसके लिए मैंने क्या किया है। सबसे पहले तो मैंने अपने छत में बहुत सारा एलोवेरा लगा कर रखा है। तो अगर आपने भी नहीं लगाया है तो गमले में ज़रूर लगा लीजिए अगर एक पौधा, हमको ज़्यादा नहीं चाहिए, बस एक या दो पत्ते ही एनफ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने पत्ते काट लिए हैं और पत्ते को काटने के साथ ही आप देख सकते हैं कि एक येलो रंग का पीला पदार्थ है, इसको हमको फेंकना बहुत ज़रूरी है। ये जो होता है ये इसमें जहर होता है एक तरह का, तो ये हमारे स्किन में और बालों में अगर हम अप्लाई करेंगे तो हमारे स्किन में इरिटेशन क्रिएट करता है। तो इसीलिए हमको जब भी हम पत्ते को काटते हैं तो हमको एक, एक से दो घंटे तक इसको हमको ऐसे ही यूँ ही रख देना है, ताकि इसका जो पीला पदार्थ है वो निकल कर बाहर आ जाए। उसके बाद फिर हम इसको अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद फिर इसको हम यूज़ करेंगे। अभी मैंने इसको एक घंटे बाद अच्छे से धो लिया। धोने के बाद अब मैं इसके जो कांटे हैं साइड में उसको चाकू की सहायता से काट लूँगी और इसका जो अंदर का जो जेल है उसको मैं निकालूंगी और जेल को भी मैं चम्मच से निकालूंगी। उसके बाद मिक्सी में अच्छे से चला लूँगी। और जो जेल होता है वो थोड़ा अभी जो फ्रेश होते समय बहुत ही स्लिपरी होता है, उसको अगर हम फ्रिज में दो दिन के लिए रख देंगे तो वो ऑटोमेटिक एकदम पानी पानी एकदम लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। तो अभी मैं साइड के जो कांटे हैं इनको रिमूव कर लूँगी और चम्मच की सहायता से इसके जो अंदर का जेल है उसको मैं निकाल लूँगी। एलोवेरा हमारे स्किन के साथ हमारे बालों के लिए भी बहुत अच्छा है। तो मैं क्या करती हूँ, इसका जो जेल है उसको मैं निकाल कर इसको मैं मिक्सी में चला लेती हूँ और एक बॉटल में स्टोर करके रख देती हूँ। इसको हम कंज्यूम भी कर सकते हैं, ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है और बाल में भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं जब हेयर पैक बनाती हूँ तो इसमें इस, उसको ज़रूर से डालती हूँ। तो ऐसी मैं इसका निकाल कर जेल को निकाल के फ्रिज में एक शीशे के कंटेनर में स्टोर करके रख देती हूँ। तो आप भी ऐसी कर सकते हैं, घर पे नहीं है तो गमले पे लगाइए, बहुत ही गुणकारी है ये। और आप खाली एलोवेरा नहीं और भी काफ़ी सोप्स बना सकते हैं। नीम सोप है, आपका कॉफ़ी सोप है, काफ़ी सारे सोप्स हैं जो अलग-अलग स्किन टाइप से हम बनाते हैं। मैंने जब कोर्स किया था सोप मेकिंग का तो उसमें हमने काफ़ी सोप्स सीखे हैं बनाने के लिए। तो मैं अपने आने वाले वीडियोस में आपके साथ सब शेयर करूंगी धीरे-धीरे, ड्राई स्किन के लिए और नॉर्मल स्किन के लिए सब। तो अभी देख सकते हैं मैंने ब्लेंडर में इसको अच्छे से चला लिया है। चलाने के बाद अभी देख सकते हैं बिल्कुल जेली फॉर्म में है। तो ये है soap base, ये शिया बटर है, ये रेगुलर बेस है और वो है गोट मिल्क बेस। तो ये जस्ट अभी मेरा ऑर्डर आया था कल परसों, मैंने सप्लायर से मंगवाया था। इनका soap base बहुत ही अच्छा होता है। पहले भी मैंने 10-15 के जी इनसे मंगा चुकी हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगा, तो वापस से मैंने ऑर्डर किया है। तो अगर आपको चाहिए तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका नंबर दे दूँगी, आप इनसे ऑर्डर कर लीजिएगा। पहले मुझे पता नहीं था तो मैं अमेज़न से ऑर्डर करती थी, तो अमेज़न में बिल्कुल डबल दाम में मिलता है। तो सेम चीज़ जब हमको कम दाम में मिल रहा है तो क्यों ना मैं यहीं से उनसे क्यों ना लूँ। तो क्वालिटी भी नंबर वन है। काफ़ी सोप ऑर्डर्स भी मैं लेती हूँ, तो आज तक मुझे किसी भी कस्टमर का कोई भी कंप्लेन नहीं आया है। क्योंकि मैं एलोवेरा सोप बना रही हूँ तो इसके लिए मैं रेगुलर बेस यूज़ करूँगी और इसमें से मैंने तकरीबन 300 ग्राम या 250 ग्राम करीब काट लिया है। इसको मैं छोटे छोटे पीसेस कर लूँगी, मेल्ट करूँगी और इसको बस हम पोर करेंगे और हमारा साबुन बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। सोप का नाम ही है मेल्ट एंड पोर। सो अब मैं इसको और छोटे छोटे पीसेस कर लूँगी और इसको हम फिर मेल्ट करेंगे। मेल्ट करने के लिए मैं गैस में एक पतीला चढ़ा दूंगी और उसमें थोड़ा पानी डालूंगी और उसको डबल बॉयलर की मेथड से मेल्ट करूंगी। आप चाहे तो माइक्रोवेव ओवन में भी इसको आराम से मेल्ट कर सकते हैं। फ़िलहाल तो मैं आपको डबल बॉयलर की मेथड से ही बना के दिखाऊंगी। तो चलिए अब इसको हम मेल्ट करते हैं। तो एक पतीले में, एक बर्तन में मैंने इसको डाल दिया है और गैस में मैंने पतीला चढ़ा दिया था। अब इसको मैं कम आंच में ही मेल्ट करूंगी। तो देख सकते हैं अभी धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है। अब ये बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गया। तो मैं इसमें जो मैंने जेल बनाया था उसको मैं डाल दूंगी, ऐड कर दूंगी और अभी गैस को बिल्कुल ही कम ही रखूंगी। शुरू से अंत तक हम कम ही रखें तो ही अच्छा है। तो इस वक्त आप चाहे तो कलर ऐड कर सकते हैं और चाहे तो आप अपना सोप को नॉर्मल ऐसे ही रख सकते हैं। मेरे पास कलर था तो मैंने इसमें ऐड कर दिया। ये बिल्कुल स्किन फ्रेंडली कलर्स हैं, सोप कलर्स ही होते हैं ये। आप चाहे तो फूड कलर भी इसमें ऐड कर सकते हैं, एक ड्रॉप। फूड कलर तो हम केक वगैरह में यूज़ करते हैं, तो वही सेम कलर भी आप इसमें भी यूज़ कर सकते हैं। तो और अगर चाहे तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। और थोड़ा खुशबू हो सोप में तो वो और भी अच्छा लगता है, तो इसलिए मैंने इसमें एलोवेरा फ्रेगरेंस ऑयल भी थोड़ा ऐड किया है। दो से तीन ड्रॉप मैंने इसमें ऐड किया है। साथ ही साथ मैंने ग्लिसरीन भी थोड़ा इसमें डाला है। ऑल्दो ये ग्लिसरीन soap base ही है, फिर भी मैंने हल्का सा इसमें ग्लिसरीन भी ऐड कर दिया है और थोड़ा थोड़ी बूंदे मैंने एलोवेरा सोप फ्रेगरेंस के भी ऐड किया है। बस इसको मिला लूँगी अच्छे से, मिला के मैं मोल्ड में डाल दूँगी। तो अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप कोई भी जो डिस्पोजेबल कप होता है उसमें भी आप डाल सकते हैं। मैं आज जो यूज़ करूँगी वो एक जेली का है, जेली का कप है। तो उसी जेली के कप में मैंने इसको संभाल कर रखा था ताकि मैं आपको दिखा सकूँ। उसमें मैं आज आपको सोप बनाकर दिखाऊँगी। तो सोप बनाने के लिए आपको मोल्ड ख़रीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे पास मोल्ड इसीलिए है क्योंकि मैंने सोप मेकिंग का कोर्स किया था तो उस वक्त हमने काफ़ी सारे ख़रीदे थे। तो और मैं ऑर्डर्स भी काफ़ी लेती हूँ तो इसीलिए मेरे पास काफ़ी सारे मोल्ड्स भी हैं। तो अभी मैं आपको मोल्ड में भी बनाकर दिखाऊंगी और साथ ही साथ मैं आपको कप्स में भी बनाकर दिखा रही हूँ। अब मैंने इनको डाल दिया और जो ऊपर आप झाग देख रहे हैं इनको हटाने के लिए आप थोड़ा सा अल्कोहल स्प्रे कर दीजिए। जो हम हमारा जो हैंड सैनिटाइज़र है उसको भी आप स्प्रे कर सकते हैं तो बबल्स रिमूव हो जाएंगे और चाहे तो आप अपने सोप को ऐसे ही छोड़ दीजिए, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। सो तीन से चार घंटा मैंने सोप को छोड़ दिया बाहर, फ्रिज में नहीं रखना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं फ्रिज में रख दीजिए, बिल्कुल भी मत रखिए फ्रिज में, इसको बाहर अपने आप सेट होने दीजिए। सोप बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सोप बनकर रेडी हुआ है और बहुत ही ये केमिकल फ्री सोप है, नेचुरल है, कोई भी इसमें हार्मफुल केमिकल्स भी नहीं है, आपका स्किन फ्रेंडली है, एक बच्चा भी इस सोप को यूज़ कर सकता है। अब मैं आपको इसमें कटोरी से भी डीमोल्ड करके दिखाती हूँ। देखिए ये जेली का कप था तो मैंने इसी को यूज़ कर लिया, कोई भी ग्रीजिंग नहीं किया है, बस इसको डाला और देखिए बिल्कुल उसी के शेप में निकल कर ये आ गया है। तो इसमें बनाने का मेरा यही पर्पस था, मेरे को आपको दिखाना था कि ये किसी भी बर्तन में बनकर रेडी हो सकता है।
ग्रीस नहीं किया ना इसको, फिर भी निकल गया आराम से।
आप चाहे तो कटोरी में भी डाल सकते हैं, छोटे टिफ़िन बॉक्स में भी आप डाल के बनाकर निकाल सकते हैं। बस जो मेन चीज़ आपको चाहिए वो है soap base, और soap base भी आपका अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। और ये जो soap base का बिल्कुल भी मेरा स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, क्योंकि मैंने यूज़ किया उनका soap base, मुझे बहुत अच्छा लगा, इसीलिए मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। और देख सकते हैं मेरा सोप बनकर बिल्कुल रेडी है, तो मैं आपको यूज़ करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए, अब मैं आपको यूज़ करके दिखाती हूँ। इतना बढ़िया सोप है, बिल्कुल भी हार्श नहीं है। एक बेबी बेबी के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए बढ़िया से झाग भी निकला है इस साबुन में, बिल्कुल थोड़ा सा मैंने यूज़ किया और कितना बढ़िया झाग निकला है। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, आपको अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching my video.